नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल गुरुजी की डाइट क्या खाएं क्या ना खाएं में दोस्तों चिकन खाने के बहुत से फायते और नुक्सानों के बारे में आपने सुना या पढ़ा होगा लेकिन आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं ऐसे चिकन के बारे में जो दुनिया का सबसे ताकतवर और महंगा चिकन माना जाता है जिहां दोस्तों आज हम आपको बताएंगे कडकनाथ मुर्गे के बारे में दोस्तों ये चिकन की ऐसी वराइटी है जिसे खाने से आपको फायदा ही फायदा होगा और इसके साथ साथ कई बीमारियां भी ठीक हो जाएंगी दोस्तों स्थानी भाषा में कडकनाथ को काली मासी भी कहते हैं क्योंकि इसका मास, चोच, जुबान, टांकी, चमडी, आधी सब कुछ काला होता है यानि कि ये बिल्कुल जेट ब्लैक, ओल ब्लैक होता है दोस्तों कडकनाथ मुर्गे में आम मुर्गी के मुकाबले 25-30 प्रतीशत ज्यादा आइरन, प्रोटीन, केल्शियम, हेमोगलोबीन और अन्य तत्वों के साथ साथ विटमिन B1, B2, B6, B12 भरपूर मात्रा में मिलता है यही नहीं, इसमें वसा और केलस्ट्रोल भी ना मात्र का पाया जाता है इसमें वसा केवल 2.94 परसेंट होती है आम मुर्गे में कॉलस्ट्रोल 100 ग्राम चिकन में 200 मिलिग्राम होता है लेकिन करकनाथ मुर्गे में 100 ग्राम चिकन में केलस्ट्रोल केवल 60 मिली ग्राम होता है अब आप खुदी सो सकते हैं कि कहां 200 मिली ग्राम केलस्ट्रोल और कहां सिर्फ 60 मिली ग्राम केलस्ट्रोल इसलिए चिकन को दिल और डाइबिटीज के मरीज अच्छे से खा सकते हैं ये उनके लिए फाइदेवन्द होता है दोस्तों विराद कोहली यहां दोस्तों विराद कोहली दे ग्रेटस्ट इंडियन प्रिकेटर ये चिकन खाने के बहुत शौकीन है लेकिन कोलस्ट्रोल की प्रॉब्लम की वज़ा से इन्हें चिकन छोड़ना पड़ा था फिर डॉक्टर्स ने इन्हें कड़कनाख चिकन खाने की सलाह दी और अब वो एकदम फिट और हिट हैं दोस्तों ये मुर्गा योन शक्ति को भी तेजी से बढ़ाता है तथा आपको हाई पावर प्रदान करके आपकी इम्म्यूनिटी को बहुत स्ट्रॉंग बना देता है इसके साथ साथ ये आपके रिदय दिमाग आखों और गर्मवति महलाओं के लिए जो शारेदिक रूप से कमजोर लोग है उन लोगों के लिए बहुत फाइदेवन्द होता है इसकी तासीर गर्म होने की वज़ा से ये आसानी से पच्च भी जाता है दोस्तों ये कड़कनात आपकी हड्डियों और दातों को कड़क बनाने के साथ साथ आपके अन अंगों और मास्टेश्यों पोभी मजबूत बनाता है इसलिए इस मुर्गे की डिमांड दुनिया में बढ़ती ही जा रही है खास कर बॉड़ी बिल्डुस में ये मुर्गा ज्यादा तर मद्ध प्रदेश के जबूआ में पाया जाता है लेकिन दोस्तों फाइदे बड़े होने के साथ साथ इसकी कीमत भी बड़ी होती है इसका एक अंडा 40-50 रुपे और एक केजी चिकन 800-1200 रुपे में मिलता है तो दोस्तों अब आप भी ये कड़क नात खाके एकड़क हो जाएए और अगर आपको हमारे दोरा दी की जानकारी अच्छी लगी हो तो ऐसे ही खास जानकारियां पाने और सौस्त रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब लाइक और शेयर करना ना भूलें और हाँ द तब तक के लिए सौस्त रहिए मस्त रहिए जैहिंग जैनारत